जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा कक्षा छः का हिंदी भाषा परीक्षण, जिसमें हम हिंदी के अनुच्छेद दो को देखते हैं। इससे पहले के वीडियो में मैंने अनुच्छेद वन देखा था, अनुच्छेद दो देखते हैं। चार अनुच्छेद हैं। इस तरह से चारों अनुच्छेद को मैं करवा देता हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि किस तरह के अनुच्छेद जो है वो आते हैं एग्जाम में। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम। भारत तीर्थ यात्रियों और तीर्थ यात्राओं का देश है। ये पवित्र स्थान चाहे पहाड़ हो, पहाड़ों पर हो या मैदानों में, सामान्यतः या तो नदियों के तटों पर स्थित हैं या समुद्र के तटों पर। इन तीर्थ स्थानों पर जाने वाले केवल धार्मिक लोग ही नहीं होते, वरन सारे भारत से और विदेशों से पर्यटक और सैर सपाटे वाले लोग भी यहाँ आते हैं। जहाँ कहीं दो या अधिक नदियाँ मिलती है, तीर्थयात्री वहाँ स्नान और पूजा करते हैं, क्योंकि माना जाता है कि यह वह स्थान पवित्र होता है। ऐसा ही एक स्थान हरिद्वार है जो गंगा नदी के तट पर है। पैसेज को बहुत ही बारीकी से समझ समझ के पढ़ना है। जब पढ़ के आप समझ जाते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीर्थयात्री ये सब के बारे में दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? पवित्र स्थानों पर जाने वाले लोग होते हैं धार्मिक, सैर सपाटा करने वाले और, और क्या होते हैं? देखिए बच्चे होते हैं, व्यापारी होते हैं, नहीं होते हैं, समुद्री यात्री होते हैं, ये भी नहीं होते। क्या होते हैं? पर्यटक होते हैं। यहाँ पे देखिए लोग ही नहीं होते बल्कि ये विदेशों से पर्यटक और सैर सपाटे वाले भी लोग होते हैं। तो धार्मिक लोग, पर्यटक और सैर सपाटे, तो पर्यटक हो गया सही आंसर। दूसरे क्वेश्चन में आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्यतः का पर्यायवाची? पर्यायवाची मतलब सामान्यतः के रूप में ही उसको यूज किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए परिणाम स्वरूप कभी कभी सार्वजनिक रूप से जो नहीं होगा उसको आप कैंसिल करते जाइए। देखिए यहाँ लास्ट में आपका क्या आता है, आमतौर पर, इसका पर्यायवाची हो गया। इस क्वेश्चन को देखिए, उस स्थान को पवित्र माना जाता है जहाँ दो या अधिक नदियां मिलती हैं। इस कथन में पवित्र का विलोम, देखिए पवित्र का विलोम क्या है? विलोम मतलब उल्टा, कौन नहीं होगा? देखिए ईश्वरीय तो हो नहीं सकता, धार्मिक भी नहीं हो सकता, धर्मनिष्ठ भी नहीं हो सकता। तो इसका क्या हो जाएगा? अपावन। चलिए आते हैं हम 69 क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए लोग गंगा नदी में स्नान और पूजा के लिए आते हैं क्योंकि इसका जल, इसका जल क्या होता है? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्योंकि माना जाता है कि वह स्थान पवित्र होता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पवित्र। लास्ट क्वेश्चन देखिए, लोग तीर्थ यात्रा पर जाते हैं क्योंकि वे डैश होते हैं, ठीक है, वे वृद्ध होते हैं, खोजी होते हैं, ये तो हो ही नहीं सकता है, उत्सुक होते हैं, लोग क्या होते हैं? धार्मिक होते हैं। तो इस तरह से अनुच्छेद टू, अनुच्छेद दो में देखें आपके इस, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो आते हैं, आए हैं इस बार पिछले, पिछले साल के क्वेश्चन में।
प्रीवियस क्वेश्चन से है, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इससे पहले भी मैं मानसिक योग्यता परीक्षण का बना चुका हूँ, ये हिंदी है, इसके बाद जस्ट मैं मैथ का स्टार्ट करने वाला हूँ। नौ जवाहर नवोदय विद्यालय का एग्जाम जो है बहुत ही नज़दीक आने वाला है, तैयारी आपकी जोरों शोरों से होनी चाहिए, तो वीडियो पर बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। Okay, thanks for watching my video.